हेलो गाइस तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम जनवरी से लेकर के अभी मिड जून तक, यानी कि 15 जून तक जितने भी आपके Ambassador या High Commissioner यानी कि राजदूत या उच्चायुक्त नियुक्त हुए हैं, नियुक्तियों में appointments में, वो हम डिस्कस करेंगे। अच्छा इसे शुरू करने से पहले दो पॉइंट क्लियर कर लेते हैं। ये High Commissioner यानी कि उच्चायुक्त और ये Ambassador यानी कि राजदूत, इनमें फर्क क्या होता है? वैसे तो डेली करंट अफेयर्स अगर आप लोग देखते होंगे तो कई बार मैं आपको बता चुका हूँ, फिर भी एक बार और बता देते हैं। तो वो सभी कंट्रीज जिन पे कभी ना कभी ब्रिटिश शासन रहा है, वहां हम बोलते हैं High Commissioner यानी कि उच्चायुक्त, और जिन कंट्रीज में कभी ब्रिटिश शासन नहीं रहा वहां हम बोलते हैं राजदूत यानी कि Ambassador. अब यहाँ पे एक पॉइंट नोट करने वाली है, यहाँ पे क्योंकि कुछ एक्सेप्शंस है, जैसे कि अमेरिका को ले लीजिए। अमेरिका पे ब्रिटिश शासन रहा है, लेकिन फिर भी हम वहां जैसे भारत का कोई रिप्रेजेंटेटिव जाता है तो वहां पे हम उसे Ambassador बोलते हैं, राजदूत बोलते हैं, ना कि उच्चायुक्त। तो ये प्रश्न आपके माइंड में आना चाहिए और ये प्रश्न कोई नहीं बताता। अब ध्यान से सुनो, ऐसा क्यों? क्योंकि अमेरिका पे ब्रिटिश शासन तो रहा था, लेकिन वो वर्तमान में राष्ट्रमंडल देश नहीं है, कॉमनवेल्थ कंट्रीज का मेंबर नहीं है। इसे और सिंपल तरीके से मैं आपको समझाऊं तो आप यूं कह दो कि जितने भी राष्ट्रमंडल देश हैं वहां पे जो भारत का रिप्रेजेंटेटिव जाएगा वहां पे उन्हें हम High Commissioner बोलेंगे, उच्चायुक्त बोलेंगे। अब अमेरिका राष्ट्रमंडल देश नहीं है, कॉमनवेल्थ कंट्री का पार्ट नहीं है, इसीलिए हम वहां पे क्या बोलते हैं, Ambassador बोलते हैं, राजदूत बोलते हैं, ना कि उच्चायुक्त। अभी डेली करंट अफेयर्स आप लोग पढ़ते होंगे तो आपको याद होगा, अभी चौवनवां राष्ट्रमंडल देश फिफ्टी फोर्थ कॉमनवेल्थ कंट्री बना था, कौन सा? मालदीव। एक्चुअली ये पहले भी था लेकिन इसने सदस्यता छोड़ दी थी और फिर से ज्वाइन कर लिया कॉमनवेल्थ कंट्रीज को। तो इस तरह से ये चौवनवां कॉमनवेल्थ कंट्री बना है। तो जब ये कॉमनवेल्थ कंट्री का पार्ट नहीं था तो वहां पे भारत के रिप्रेजेंटेटिव को बोला जाता था Ambassador, राजदूत। लेकिन जब ये राष्ट्रमंडल देश का भाग बन गया, ये कॉमनवेल्थ कंट्रीज का मेंबर बन गया, तो अब हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, भारत के रिप्रेजेंटेटिव को High Commissioner बोलते हैं, उच्चायुक्त बोलते हैं। बात आपको क्लियर हो गई होगी। अच्छा, अब हमने ये तो देख लिया कि इनमें अंतर क्या होता है, लेकिन शायद आपके मन में ये भी डाउट आ रहा होगा कि इनका काम क्या होता है। तो देखो, इसे आप ऐसे समझो जैसे आप किसी दूसरे देश में जॉब के लिए गए या फिर आप वहां पे घूमने गए एज ए टूरिस्ट, तो उस देश में भारत की एक एम्बेसी बनी होगी, तो उस एम्बेसी का जो हेड होगा वो यही होते हैं, या आपके Ambassador या High Commissioner यही वहां के हेड होते हैं। तो उस देश में जितने भी आपके डॉक्यूमेंट से, कागज से रिलेटेड काम होंगे वो इसी एम्बेसी में होंगे और यही लोग उस काम को देखेंगे। अब आपको चीजें और क्लियर हो गई होगी। तो चलो अब डायरेक्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है कि अभी किसे अमेरिका में भारतीय राजदूत यानी कि Ambassador के रूप में नियुक्त किया, तो आंसर होगा तरनजीत सिंह संधू को। एक्चुअली इनसे पहले यूएसए में भारतीय राजदूत थे हर्षवर्धन श्रृंगला, लेकिन अब हर्षवर्धन श्रृंगला क्या बन गए हैं, फॉरेन सेक्रेटरी, विदेश सचिव बन गए हैं और इनकी जगह आ गए हैं तरनजीत सिंह संधू। अच्छा, क्या बाकी ऑप्शन भी बताऊं मैं आप लोगों को, क्योंकि ये भी appointments ही तो हैं। जैसे कि H K Joshi shipping corporation of India के अध्यक्ष बनी, सुरेश चंद्र शर्मा राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के पहले अध्यक्ष बने थे और बबीता रायडू सेबी की एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बनी थी।
फिर है किसे कनाडा में भारत का उच्चायुक्त High Commissioner बनाया गया? तो आंसर होगा अजय बिसारिया को। अब ये कनाडा राष्ट्रमंडल देश है, कॉमनवेल्थ कंट्री है, इसलिए हम यहाँ पे क्या बोलेंगे? उच्चायुक्त, High Commissioner बोलेंगे। उसी तरह से विनय मोहन क्वात्रा की बात करेंगे, नेपाल में भारतीय राजदूत बने। तरनजीत सिंह संधू देख ही चुके हैं, अमेरिका में भारतीय राजदूत बने और मोहम्मद इमरान, ये बांग्लादेश ने भारत में अपना उच्चायुक्त नियुक्त किया था। ध्यान से सुनना, भारत ने नहीं, बांग्लादेश ने भारत में अपना उच्चायुक्त High Commissioner नियुक्त किया था, तो ये पॉइंट भी याद रखना। फिर अभी श्रीलंका में भारतीय उच्चायुक्त High Commissioner के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो आंसर होगा गोपाल बागले को। अब श्रीलंका कॉमनवेल्थ कंट्री का पार्ट है तो यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं? उच्चायुक्त बोल रहे हैं। बाकी ये भी देख लो, अजय बिसारिया कनाडा में भारत के उच्चायुक्त बने, अभी पीछे ही देखा है। विनय मोहन क्वात्रा ये नेपाल में भारतीय राजदूत बने और तरनजीत सिंह संधू अमेरिका में भारतीय राजदूत बने। अच्छा, अगर श्रीलंका की बात कर लेते हैं तो थोड़ा सा स्टैटिक भी आपको साथ के साथ बताता जाऊं। देखो, कंट्रीज में कम से कम उसकी कैपिटल, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री कोई है तो वो आपको पता रखने हैं, और कम से कम वो कंट्री जो आपकी न्यूज में चल रही है। तो श्रीलंका की देखो दो कैपिटल है, कोलंबो इसकी कमर्शियल कैपिटल है, श्री वर्-, श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। करेंसी श्रीलंकन रुपी है, प्रेसिडेंट है गोतबाया राजपक्षे और प्रधानमंत्री इन्हीं के भाई है महिंद्रा राजपक्षे। फिर अभी किसे भारत में ब्रिटेन का नया उच्चायुक्त बनाया गया है, High Commissioner? तो आंसर होगा फिलिप बार्टन को। ध्यान रखना, ब्रिटेन ने बनाया है भारत में। और आगे चल के एक प्रश्न हम देखेंगे जिसमें भारत ने अभी ब्रिटेन में अपना उच्चायुक्त बनाया है, वो बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, आंसर है गायत्री कुमार, वो हम आगे भी देखेंगे। बाकी गोपाल बागले की बात कर ले तो श्रीलंका में अभी भारतीय उच्चायुक्त बने। देखो जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे आप लोग पीछे का भूलो ना, इसीलिए मैं आपका रिवाइज भी कराता जाऊंगा। यही खास बात होती है अपने वीडियोस की कि मैं यही कोशिश करता हूं कि आपको याद भी होते रहे और आप चीजों को भूलो भी ना। बाकी अजय बिसारिया की बात करेंगे, कनाडा में भारतीय उच्चायुक्त बने और विनय मोहन क्वात्रा ये नेपाल में भारतीय राजदूत बने। और देखिए ये वीडियो मैं थोड़ा सा लेट अपलोड कर रहा हूं, और वैसे मैंने आपको बता दिया था कि इस टॉपिक का ऑडियो बना करके मैंने खबरी एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है। तो अगर आपने मुझे खबरी एप्लीकेशन पे फॉलो कर रखा होगा तो वहां पे आपको नोटिफिकेशन मिल गया होगा। अब देखो इसका बेनिफिट क्या हो गया, वहां पे आपने ऑडियो सुन लिया होगा, अब ये वीडियो आप देख रहे होंगे तो आपको डबल बेनिफिट होगा, आपका ये रिवीजन हो रहा होगा। और जो स्टूडेंट फर्स्ट टाइम इस वीडियो को ही देख रहे होंगे, उन्होंने ऑडियो नहीं सुना होगा, तो उनका तो ये फर्स्ट लर्निंग हो गया। आपने ऑडियो सुन रखा है तो ये आपका रिवीजन वाला पार्ट हो गया, मतलब आप उनसे एक कदम आगे हो। और मैंने आपको बोला भी ये देखो वीडियो बनाने में टाइम लगता है, इसीलिए मैं पहले आपके लिए ऑडियो बना देता हूँ, तो कम से कम पहले आप ऑडियो सुन के रख लो, और जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता जाएगा मैं उसका वीडियो बना करके भी डाल दूंगा। आपके लिए कोई कसर नहीं छोड़ूंगा, आपका ऑडियो से भी रिवीजन करवाऊंगा, वीडियो से भी रिवीजन कराऊंगा, टेस्ट भी लगवाऊंगा, सब कुछ कराऊंगा, लेकिन जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता जाएगा। तो मैं तो आप लोगों को पूरा सपोर्ट कर रहा हूं दिल से, क्या आप लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हो? एक इतनी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियोस को शेयर जरूर करा करें आप लोग। आप में से मैक्सिमम लोग इसे शेयर नहीं करते हैं, सिर्फ देखते हैं और चले जाते हैं। अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और इसे अपने एक ग्रुप में अपने एक दोस्त के साथ शेयर जरूर कर दें बस।
फिर है भारत में ऑस्ट्रेलिया के नए उच्चायुक्त किसे बनाया गया? तो आंसर होगा बेरी ओफ्रेल को। तो ऑस्ट्रेलिया ने बनाया है भारत में। क्या नाम है? बेरी ओफ्रेल नाम है। बाकी हम लोगों ने पढ़ा भी था, फिलिप बार्टन भारत में ब्रिटेन के नए उच्चायुक्त बने हैं। भारत में ब्रिटेन ने नियुक्त किया है। और गोपाल बागले ये श्रीलंका में भारतीय उच्चायुक्त बने हैं और अजय बिसारिया कनाडा में भारतीय उच्चायुक्त बने हैं। अच्छा, ऑस्ट्रेलिया की बात कर लेते हैं। कैपिटल इसकी कैनबेरा है, करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर और प्रधानमंत्री है स्कॉट मॉरिसन। फिर अभी किसे फ्रांस में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा जावेद अशरफ को। वैसे तो ये वर्तमान में सिंगापुर में भारतीय राजदूत हैं, लेकिन अब ये फ्रांस में भारतीय राजदूत बन जाएँगे और ये किनका स्थान लेंगे? विनय मोहन क्वात्रा का स्थान लेंगे। और विनय मोहन क्वात्रा ये नेपाल में भारतीय राजदूत बन गए हैं, ये पॉइंट भी याद रखना। बाकी फिलिप बार्टन देख ही चुके हैं, भारत में ब्रिटेन ने अपना उच्चायुक्त बनाया है। और ऋषि सुनक ये ब्रिटेन में अभी वित्त मंत्री बने हैं, भारतीय मूल के हैं। और अजय बिसारिया ये कनाडा में भारतीय उच्चायुक्त बने हैं। अच्छा, फ्रांस की बात कर लेते हैं तो कैपिटल इसकी पेरिस है और पेरिस में ही आपको याद होगा यूनेस्को का भी हेडक्वार्टर है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का भी हेडक्वार्टर है यहाँ पे, और OECD का भी हेडक्वार्टर है, यानी कि organisation for economic cooperation and development. Currency euro है, प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रन। तो यहाँ पे साथ साथ आपकी स्टैटिक की भी तैयारी कराता चलूंगा मैं। कम से कम कोई भी अगर कंट्री आता है तो उसकी करेंसी, प्रेसिडेंट, प्रधानमंत्री और कैपिटल भी बताता हुआ चलूंगा, जो कंट्रीज न्यूज में है। फिर अभी किसे वेनेजुएला में भारत का अगला राजदूत Ambassador नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा अभिषेक सिंह को। अब ये वेनेजुएला जो कॉमनवेल्थ कंट्री का पार्ट नहीं है, इसीलिए हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पे Ambassador. बाकी अजय बिसारिया ये कनाडा में भारतीय उच्चायुक्त बने हैं। चिंता मत करो, इतनी बार रिपीट करा दूंगा, वीडियो खत्म होते होते ये सारे आपको याद हो जाएंगे। और इन सभी क्वेश्चंस की क्विज भी बना करके आप लोगों के लिए अपलोड करवा देंगे अपनी crackexam एप्लीकेशन पे, ताकि आप और अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर सको। गोपाल बागले श्रीलंका में भारतीय उच्चायुक्त बने हैं और तरनजीत सिंह संधू अमेरिका में भारतीय राजदूत बने हैं। वेनेजुएला की कैपिटल क्या होती है? काराकस होती है। करेंसी है पेट्रो या फिर वेनेजुएलियन बोलिवर। फिर हाल ही में किसे टर्की में भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा संजय कुमार पांडा को। तो संजय कुमार पांडा ये टर्की में भारतीय राजदूत बन गए हैं। टर्की जिसकी कैपिटल अंकारा होती है, करेंसी है टर्किश लीरा और प्रेसिडेंट है रेकेप तैयब एर्डोगन। बाकी अभिषेक सिंह ये वेनेजुएला में भारतीय राजदूत बने, अजय बिसारिया कनाडा में भारतीय उच्चायुक्त बने और गोपाल बागले श्रीलंका में भारतीय उच्चायुक्त बने हैं। फिर अभी किसे युगांडा में भारत का अगला उच्चायुक्त High Commissioner नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा ए अजय कुमार को। वैसे ये वर्तमान में अभी तक विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव थे, लेकिन अब ये युगांडा में भारत के उच्चायुक्त बन गए हैं। अच्छा, इन्हीं से मिलते जुलते नाम मैंने यहाँ पे रखे हैं आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए, जैसे कि अजय भूषण पांडे ये हमारे फाइनेंस सेक्रेटरी हैं, अजय कुमार ये हमारे रक्षा सचिव हैं और अजय कुमार भल्ला ये हमारे गृह सचिव हैं। और ए अजय कुमार अब युगांडा में भारतीय उच्चायुक्त होंगे। युगांडा, युगांडा की कैपिटल क्या है? कंपाला है। करेंसी है शिलिंग और प्रेसिडेंट है योवेरी मुसेवेनी। कौन है प्रेसिडेंट?
योवेरी मुसेवेनी। अच्छा, युगांडा से एक इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स और बताता हूं आपको। अभी राजेश चपलोत को युगांडा का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला था और क्या कहते हैं उस सम्मान को? Golden jubilee medal civilian award. तो ये पॉइंट भी याद रखना। फिर अभी किसे कतर में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा दीपक मित्तल को। और ये किनका स्थान लेंगे? ये पी कुमारन का स्थान लेंगे। और पी कुमारन से एक और क्वेश्चन हम आगे पढ़ेंगे। अभी पी कुमारन को सिंगापुर में भारतीय उच्चायुक्त बनाया गया है। अब आप देख सकते हो यहाँ पर भी अभी तक पी कुमारन कतर में भारतीय राजदूत थे, Ambassador थे। Ambassador क्यों बोला उनको? क्योंकि कतर जो है वो कॉमनवेल्थ कंट्री का पार्ट नहीं है। और पी कुमारन को अब यहां से निकाल करके हमने कहां डाल दिया? सिंगापुर में डाल दिया। तो उन्हें वहां पे क्या कहा जा रहा है? सिंगापुर में भारतीय उच्चायुक्त, क्योंकि सिंगापुर कॉमनवेल्थ कंट्री का पार्ट है। अब चीजें आपको बिल्कुल पानी की तरह क्लियर हो गई होगी। अच्छा, यहाँ पे एक और अपॉइंटमेंट मैं आपको बताता हूं, ध्यान से सुनना। अभी पीयूष श्रीवास्तव को बहरीन में भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। तो इस एक ही क्वेश्चन में मैंने आपको दो क्वेश्चन बता दिए, ध्यान रखना। और ए अजय कुमार अभी देखा ही है हमने, युगांडा में भारतीय राजदूत बने थे, और जावेद अशरफ ये फ्रांस में भारतीय राजदूत बने थे। अब यहाँ पे दो कंट्री का नाम हमने लिया, कतर और बहरीन। तो कतर की कैपिटल दोहा है, करेंसी है कतरी रियाल, और बहरीन की कैपिटल मनामा है और करेंसी है बहरीन दिनार। अच्छा देखो, ये कतर है, कतर में भारतीय राजदूत नियुक्त कर रहे हैं हम दीपक मित्तल को। आगे क्वेश्चन हम पढ़ेंगे कुवैत का। कुवैत में भारतीय राजदूत बनेंगे सीबी जॉर्ज। तो, तो कतर और कुवैत में कंफ्यूज मत होना। फिर ऑस्ट्रिया में किसे भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया, यानी कि Ambassador बने, तो आंसर होगा जयदीप मजूमदार को। अब जयदीप मजूमदार तो ऑस्ट्रिया में भारतीय राजदूत बने। एक और अपॉइंटमेंट सुनो, अभी एस कुमार जो है, ये नम्रता एस कुमार, इनको स्लोवेनिया में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। फिर से सुनो, जयदीप मजूमदार तो ऑस्ट्रिया में भारतीय Ambassador बने हैं और नम्रता एस कुमार ये स्लोवेनिया में भारतीय Ambassador बनी है। दीपक मित्तल की बात करेंगे, अभी पीछे ही देखा था कतर में भारतीय राजदूत नियुक्त हुए हैं, और पीयूष श्रीवास्तव ये बहरीन में भारतीय राजदूत बने हैं। अब यहाँ पे भी दो कंट्री हमने देखी, एक तो ऑस्ट्रिया और एक स्लोवेनिया। तो ऑस्ट्रिया के कैपिटल वियना है और वियना में ही आपको याद होगा ओपेक का हेडक्वार्टर भी है, करेंसी है यूरो, चांसलर है सेबेस्टियन कुर्ज, ये भी इसी साल बने थे। स्लोवेनिया की बात कर ले तो इसकी जो कैपिटल है लुबियाना है, करेंसी यूरो है और इसके नए प्रधानमंत्री हैं जेनेट जेनेसा, ये भी नए बने थे। अच्छा, यहाँ पे आपको एक पॉइंट लिंक करके मैं याद कराता हूँ, चीजें आपको याद रहेगी लिंक करने से। ये तो है जयदीप मजूमदार। आगे हम एक और क्वेश्चन पढ़ेंगे जिसमें हम पढ़ेंगे जयदीप सरकार के बारे में। इनको लेसोथो में भारतीय राजदूत नियुक्त किया गया है। लेसोथो एक अफ्रीकन कंट्री है। तो ये जयदीप मजूमदार है, वो जयदीप सरकार होंगे, तो इनमें अंतर ध्यान रखना। वैसे जयदीप मजूमदार से एक पॉइंट और लिंक करके पढ़ाता हूं, मजूमदार से लिंक करते हैं। एक आप पढ़ोगे किरण मजूमदार शॉ के बारे में, ये बायोकॉन की संस्थापक हैं और अभी ये दो कारण से न्यूज में थी। एक तो E Y entrepreneur of the year का अवार्ड मिला है इनको, और एक ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जिसे कहते हैं ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया इनको मिला था, और ये सम्मान पाने वाली ये चौथी भारतीय बनी थी, तो इनका नाम भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वैसे मजूमदार से एक और पॉइंट आपको सुनने को मिलेगा, ये बुक वाले सेक्शन में आपको सुनने को मिलेगा मेघा मजूमदार का। इन्होंने अभी एक नॉवल लिखा है अ बर्निंग नाम से, मेघा मजूमदार नाम है उनका।
फिर नाइजर में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, नए Ambassador के रूप में, तो आंसर होगा पी के नायर को। तो इनको याद रखना भी आसान है, नाइजर नायर नाइजर नायर, ऐसे। नाइजर की कैपिटल है नियामी और इसकी करेंसी बहुत इंपॉर्टेंट होगी। इसकी जो करेंसी है प्रेजेंट टाइम पे वो है एको। काफी सारे लोग इसको अभी भी West African C F A franc बताते हैं, लेकिन अभी इसकी करेंसी चेंज हो चुकी है। अगर करंट अफेयर्स पढ़ते होंगे तो कई बार मैंने आपको बताया। वैसे आठ अफ्रीकी देशों की करेंसी चेंज हुई थी। आठ अफ्रीकी देश कौन कौन से? एक तो नाइजर हो गया, एक माली है, एक सेनेगल है, Benin, Togo, Burkina Faso, Guinea Bissau और आइवरी कोस्टा। इनकी करेंसी अब हो गई है एको, ये आप याद रखना है। और इसके प्रेसिडेंट है मोहम्मदो इस्सोफो। बाकी नम्रता एस कुमार ये स्लोवेनिया में भारतीय राजदूत बनी, जयदीप मजूमदार हमने देखा ऑस्ट्रिया में भारतीय राजदूत बने और पीयूष श्रीवास्तव बहरीन में भारतीय राजदूत बने। भूलने नहीं दूंगा मैं आपको, बस वीडियो कंप्लीट देखना, मजा आ जाएगा। फिर किसे सिंगापुर में भारतीय उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया, तो आंसर होगा पी कुमारन को। ये मैंने आपको पीछे भी बताया था कि अब पी कुमारन को सिंगापुर में भारतीय उच्चायुक्त High Commissioner बना दिया गया है। पी कुमारन का पूरा नाम है पेरिया सामी कुमारन और ये किनका स्थान लेंगे? ये जावेद अशरफ का स्थान लेंगे। और जावेद अशरफ आप जानते ही हो अभी फ्रांस में भारत के उच्चायुक्त बन गए हैं। बाकी पी के नायर, नायर से याद रख लो नाइजर, नाइजर में भारतीय राजदूत बने। दीपक मित्तल ये कतर में भारतीय उच्चायुक्त बने हैं और कतर से ही मैंने लिंक करके आपको याद कराया है। कुवैत सीबी जॉर्ज बने हैं वहां पे। सीबी जॉर्ज के बारे में आगे पढ़ेंगे हम, लेकिन याद अभी से ही करा दूं मैं आपको। और जयदीप मजूमदार ये ऑस्ट्रिया में भारतीय राजदूत बने हैं और एक जयदीप सरकार नाम भी पढ़ोगे आप आगे, ये लेसोथो में भारतीय राजदूत बने हैं। बाकी सिंगापुर की बात कर ले तो सिंगापुर की कैपिटल सिंगापुर सिटी है, करेंसी है सिंगापुर डॉलर और प्रेसिडेंट है हलीमा याकब। और आपके वैसे सिंगापुर में ही एपेक का हेडक्वार्टर है। एपेक मतलब होता है एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन। फिर अभी कुवैत में भारत का नया राजदूत Ambassador किसे बनाया गया, तो आंसर होगा सीबी जॉर्ज को। अब आपको ये याद हो गया होगा क्योंकि पहले मैं आपको दो बार बता चुका हूं। तो कुवैत में बने हैं सीबी जॉर्ज और कतर में कौन बने हैं? दीपक मित्तल बने हैं। वैसे एक रवि मित्तल भी आपने नाम सुना होगा, ये हमारे खेल सचिव हैं रवि मित्तल। बाकी रवीश कुमार की बात करेंगे, अभी ये भी एक नया अपॉइंटमेंट है। फिनलैंड में भारत का नया राजदूत इनको बनाया गया है। पी कुमारन सिंगापुर में भारतीय उच्चायुक्त बने हैं और पी के नायर नाइजर में भारतीय राजदूत बने हैं। कुवैत की बात कर लेंगे, कैपिटल कुवैत सिटी है, करेंसी है कुवैती दिनार। फिर ब्रिटेन में भारत के नए उच्चायुक्त High Commissioner के रूप में किसे नियुक्त किया गया, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने आपको बताया पीछे भी। आंसर होगा गायत्री कुमार को। और अगर उल्टा करके मैं आपसे पूछूं तो कि ब्रिटेन ने भारत में किसको अपना उच्चायुक्त बनाया था, तो फिर आंसर होगा आपका फिलिप बार्टन को। बाकी सुशील कुमार सिंघल ये पापुआ न्यू गिनी में भारत के नए उच्चायुक्त बने हैं। ये भी एक नया प्रश्न है, इसको भी याद रखना। Sushil Kumar Singhal Papua New Guinea में भारत के नए उच्चायुक्त High Commissioner बने। नम्रता एस कुमार हम पढ़ चुके हैं, स्लोवेनिया में भारतीय राजदूत बनी है। और जयदीप सरकार ये लेसोथो में, लेसोथो में भारतीय राजदूत बने हैं। और जयदीप मजूमदार ये ऑस्ट्रिया में बने हैं। ब्रिटेन की बात कर लें, कैपिटल लंदन है और करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग और प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन।
फिर अभी रोमानिया में भारत का अगला राजदूत Ambassador किसे नियुक्त किया गया तो आंसर होगा राहुल श्रीवास्तव को। बाकी सीबी जॉर्ज ये अभी कुवैत में भारतीय राजदूत बने, रवीश कुमार फिनलैंड में भारतीय राजदूत बने और गायत्री कुमार ब्रिटेन में भारतीय उच्चायुक्त बनी है। रोमानिया की बात करेंगे, कैपिटल बुचारेस्ट है, करेंसी है ल्यू। फिर स्विट्जरलैंड में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसको नियुक्त किया गया तो आंसर होगा मोनिका कपिल मोहता को। और ये किनका स्थान लेंगी? ये सीबी जॉर्ज का स्थान लेंगी। सीबी जॉर्ज जो अभी कुवैत में भारत के अगले राजदूत बने। अच्छा, कुवैत में तो सीबी जॉर्ज बने हैं, इनसे लिंक करके मैंने आपको बताया था। कतर में कौन बने हैं? दीपक मित्तल बने हैं। तो इसी तरह से चीजों को लिंक कर करके याद करना है आपको। बाकी राहुल श्रीवास्तव अभी रोमानिया में भारत के अगले राजदूत बने, गायत्री कुमार ब्रिटेन में भारतीय उच्चायुक्त बनी और रवीश कुमार फिनलैंड में भारतीय राजदूत बने। स्विट्जरलैंड की बात कर लें तो कैपिटल बर्न है, करेंसी है स्विस फ्रैंक और प्रेसिडेंट है सिमोनेटा सोमारुगा। और स्विट्जरलैंड के जेनेवा में हेडक्वार्टर है डब्ल्यू एच ओ का और स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में हेडक्वार्टर है फीफा का, ये भी याद रखो। अच्छा, स्विट्जरलैंड से एक नाम आपको मैं और याद करवाऊंगा। स्विट्जरलैंड के टेनिस प्लेयर हैं रॉजर फेडरर। अभी इनका नाम न्यूज में क्यों था? क्योंकि फोर्ब्स की सबसे अमीर यानी कि हाईएस्ट पेड एथलीट्स की लिस्ट में ये टॉप पर थे, रॉजर फेडरर नाम है इनका। फिर है फिलीपींस में किसे भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया तो आंसर होगा शंभू एस कुमारन को। तो अभी तक ये मोरक्को में भारतीय राजदूत थे, लेकिन अब ये फिलीपींस में भारतीय राजदूत होंगे। पी कुमार की बात करेंगे, सिंगापुर में भारतीय राजदूत बने। मोनिका कपिल मोहता पीछे ही देखा, स्विट्जरलैंड में भारतीय राजदूत बनी और गायत्री कुमार ब्रिटेन में भारतीय उच्चायुक्त बनी। ये गायत्री कुमार नाम याद रख लेना, इंपॉर्टेंट है। और फिलीपींस से एक पॉइंट मैं आपको और याद कराता हूँ। वैसे एक अपने पुरस्कार के बारे में सुना होगा, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, इसे एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहते हैं और फिलीपींस के पूर्व राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे की याद में ये पुरस्कार दिया जाता है। लेकिन अभी ये न्यूज में क्यों है, मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, 2020 का अभी रद्द कर दिया गया कोविड 19 के कारण। तो आपको 2019 वाला याद रखना है। 2019 में ये पुरस्कार किसको मिला था? एनडीटीवी के पत्रकार रवीश कुमार को मिला था। बाकी फिलीपींस की जनरल बात कर दें एज ए स्टैटिक तो कैपिटल मनीला है और मनीला में ही एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है, मनीला फिलीपींस सुना होगा आपने। करेंसी पीसो है और प्रेसिडेंट है रॉड्रिगो ड्यूटर्टे। इसके अलावा फिलीपींस से आप याद रख सकते हो कि कोविड 19 महामारी के कारण अपने वित्तीय बाजारों को बंद करने वाला दुनिया का पहला देश भी यही बना था, फिलीपींस। अच्छा देखो, इस वीडियो में हम जनवरी से लेके मिड जून तक जो भी इंपॉर्टेंट आपके Ambassador और High Commissioner अपॉइंट हुए थे वो डिस्कस कर रहे हैं। लेकिन बीच-बीच में कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जैसे कि कोई, अ, डब्ल्यूटीओ में Ambassador नियुक्त हुआ है, किसी और जगह Ambassador राजदूत के रूप में नियुक्त हुआ है, तो वो भी तो अपॉइंटमेंट है और वो इंपॉर्टेंट है, तो वो भी मैं इसी में कवर कर रहा हूं। तो उसी में ये क्वेश्चन आता है कि किस भारतीय को थाईलैंड में यूनाइटेड नेशन का प्रमुख दूत बनाया गया, तो आंसर होगा गीता सभरवाल को। तो इन्हें थाईलैंड में यूनाइटेड नेशन का रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया गया है। और ये है गीता सभरवाल और यहाँ पे लिख रहा है गीता गोपीनाथ। ये 2019 में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की पहली महिला चीफ इकोनॉमिस्ट बनी थी। और अंशुला कांत कौन है? 2019 में ही ये वर्ल्ड बैंक की पहली महिला सीएफओ चीफ फाइनेंस ऑफिसर और मैनेजिंग डायरेक्टर बनी थी, एमडी सीएफओ आप बोल दो। और एच के जोशी, एच के जोशी मतलब होता है Harjeet Kaur Joshi, shipping corporation of India की पहली महिला सीएमडी बनी थी ये। बाकी यूनाइटेड नेशन की भी बात कर लेते हैं, स्थापना इसकी 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी, इसीलिए हर साल हम 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन डे के रूप में मनाते हैं। और मैंने कई बार बताया, और मैंने कई बार बताया 24 अक्टूबर को और भी इंपॉर्टेंट डे होते हैं, जैसे कि पोलियो डे, जैसे कि नेशनल फूड डे, ये भी 24 अक्टूबर को मनाते हैं। यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुटेरेस। और ये कहाँ से हैं? ये पुर्तगाल से हैं। पुर्तगाल की कैपिटल आपकी लिस्बन है और पुर्तगाल से आपके एक फुटबॉल प्लेयर भी है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो। उसी तरह से एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखो, अभी किसे विकास और शांति के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की सद्भावना राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा एम नेत्रा को। ये तमिलनाडु के मदुरै में एक सैलून चलाने वाले मोहनदास की बेटी है एम नेत्रा, और अभी इन्हीं को U N A D A P यानी कि United Nation Association for Development and Peace का goodwill ambassador to the poor बनाया गया है। ये मात्र तेरह साल की बच्ची हैं और इन्हीं को क्यों बनाया गया तो इसका भी एक कारण है। अभी लॉकडाउन के समय इन्होंने जो अपने बचत के पैसे थे पांच लाख रुपए, वो गरीबों को खिलाने में, खाना खिलाने में खर्च कर दिए, इसी कारण से। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने मन की बात कार्यक्रम में भी इनका जिक्र किया था। एम नेत्रा नाम याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ऑप्शन में ये नाम देखो, ये भी इंपॉर्टेंट है, ब्रजेंद्र नवनीत, अभी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में भारत के राजदूत बने ये। T S Tirumurti United Nation में भारत के स्थायी प्रतिनिधि, परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बने ये। और उदय कोटक, वैसे तो कोटक महिंद्रा बैंक के एमडी सीईओ हैं ये, लेकिन अभी इन्हें CII Confederation of Indian Industry का अध्यक्ष बनाया गया और सीआईआई का उपाध्यक्ष बनाया गया है संजीव बंसल को। वैसे आप लोगों के लिए आगे प्लानिंग यही है, वैसे तो ये वाला टॉपिक हमारा Ambassador और High Commissioner पे चल रहा है, लेकिन अगर समय ने और आप लोगों ने साथ दिया तो जनवरी से लेके अभी तक जून तक जितने भी इंपॉर्टेंट appointments है नेशनल इंटरनेशनल, वो सब मैं आपको कवर कराऊंगा। बस आपका साथ बनाए रखना, वीडियो को शेयर करते रहना, मुझे मोटिवेट करते रहना, ताकि मैं पूरे जोश के साथ आपके लिए लगा रहूं। फिर है हाल ही में बेल्जियम में भारत के अगले राजदूत यानी कि Ambassador के रूप में किसको नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा संतोष झा को। तो संतोष झा ये वैसे अभी वर्तमान में उज्बेकिस्तान में भारतीय राजदूत हैं, लेकिन अभी इन्हीं को बेल्जियम में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है, तो इनका नाम आपको याद रखना है। बाकी ऑप्शन की बात करेंगे तो शंभू एस कुमारन फिलीपींस में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया। गायत्री कुमार इंपॉर्टेंट नाम है, ब्रिटेन में भारतीय उच्चायुक्त नियुक्त हुई है, High Commissioner. और रवीश कुमार फिनलैंड में भारतीय राजदूत बने ये। अच्छा, बेल्जियम की बात कर लें, बेल्जियम की कैपिटल क्या है? बेल्जियम की कैपिटल ब्रुसेल है और ब्रुसेल में आपको पता है यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर है। वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन का हेडक्वार्टर भी आपको यहीं पे मिलेगा, नाटो का हेडक्वार्टर भी आपका यहीं पर है। और एक और है वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर भी ब्रुसेल्स में है। करेंसी यहाँ की यूरो है और बेल्जियम की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी अभी कौन? सोफी विल्म। तो ये नाम भी आपको याद होना चाहिए। इसके अलावा 2021 में आपके इंडोर हॉकी वर्ल्ड कप भी होंगे बेल्जियम में ही। इसके अलावा एक स्टैटिक क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ जो यहाँ से कई बार EXAM में पूछा जाता है डायरेक्ट कि कॉकपिट ऑफ यूरोप के नाम से किसको जाना जाता है, तो आंसर होगा बेल्जियम को, मतलब यूरोप के युद्ध का मैदान। और बेल्जियम से एक और पॉइंट आपको याद आया होगा, अभी फीफा रैंकिंग आई थी उसमें टॉप पे रहा था बेल्जियम और भारत उसमें 108वें नंबर पे रहा था। तो इस वीडियो में जनवरी से लेके अभी 15 जून तक जितने भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स थे आपके Ambassador और High Commissioner को लेकर के, राजदूत और उच्चायुक्त को लेकर के, वो सारे हमने इस वीडियो में कवर कर लिए हैं। एक नाम मेरी जहन में है, आ, ब्राजील का शायद रह गया है हमारा। ब्राजील में भारतीय राजदूत बने हैं, यही सुन लो, यही बता रहा हूँ, सुरेश के रेड्डी ब्राजील में भारतीय राजदूत बने हैं। शायद अपन ने ब्राजील नहीं पढ़ा था, तो इस पढ़ लिया होगा तो ध्यान रख लेना, नहीं पढ़ा होगा तो भी ध्यान रखना। तो इसे यहीं पे खत्म करते हैं।